दोस्तों लाइव मैच में virat kohli ने कुछ ऐसा कारनामा किया कि देखकर कप्तान KL Rahul और एम्पायर भी हैरान रह गए। जी हां दोस्तों, आज भारत और बांग्लादेश के बीच पहले टेस्ट मैच के चौथे दिन का मुकाबला खेला गया, जिसमें हमें एक दिलचस्प वाकया देखने को मिला। दरअसल जब अश्विन ने शतक जड़कर खेल रहे जाकिर हसन को गेंद फेंकी तो जाकिर बीट हो गए और गेंद सीधी स्लिप में खड़े virat kohli के हाथों में चली गई। इसके बाद TeamIndia ने जोरदार अपील की, लेकिन एम्पायर ने इसे not out करार दे दिया। लेकिन यहाँ पर virat kohli फुल कॉन्फिडेंट थे कि जाकिर हसन साफ आउट, इसलिए virat kohli ने कप्तान KL Rahul से बिना पूछे ही डीआरएस की अपील की और जब रिव्यू में देखा गया तो जाकिर हसन को आउट करार दे दिया गया। लेकिन यहां पर दिलचस्प वाकया ये हुआ कि अक्सर डीआरएस का कॉल कैप्टन लेता है। जैसे ही virat kohli ने डीआरएस की अपील की तो एम्पायर सीधे थर्ड एम्पायर की ओर चले गए और सभी भारतीय खिलाड़ी मुस्कुराते हुए दिखाई दिए। virat kohli ने एम्पायर को भी कंफ्यूज कर दिया। हालांकि बाद में KL Rahul ने भी डीआरएस का इशारा कर दिया, शायद तभी एम्पायर ने ऐसा किया होगा। वैसे दोस्तों आपकी राय में virat kohli को वापस टेस्ट क्रिकेट का कप्तान बना देना चाहिए या नहीं, comment करके।